C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक चौदह, सफ़ा नंबर तिरासी, हंसों का जोड़ा और कछुआ।
एक जोड़ा हंसों का और एक कछुआ मुद्दत से एक ही झील में रहते थे। साथ रहने की वजह से आपस में दोस्ती हो गई। एक बार बारिश बिल्कुल नहीं हुई, झील सूख गई। हंसों को वहाँ से जाना पड़ा। वो बहुत अफसोस के साथ अपने अजीज दोस्त कछुए से रुखसत होने लगे। कछुए ने उदास होकर कहा,
मैं तुम्हारी जुदाई बर्दाश्त नहीं कर सकता, मुझको भी अपने साथ ले चलो।
हंसों ने कहा,
हम ज़मीन पर चल नहीं सकते, तुम हवा में उड़ नहीं सकते, फिर हमारा तुम्हारा साथ हो तो कैसे हो?
आखिरकार दोस्त की खातिर हंसों ने एक लकड़ी अपने पंजों में ली और कछुए से कहा कि
इसको मुँह में पकड़कर लटक जाओ, लेकिन याद रखो, रास्ते में मुँह खोला तो गिर जाओगे।
जब हंस कछुए को उड़ाए लिए जाते थे तो इत्तेफाक से एक बस्ती के ऊपर से गुजर हुआ। लोगों ने ये अनोखा तमाशा देखकर शोर मचाया। इस सफ़े के बाईं जानिब आखिर में एक तस्वीर दी गई है जिसमें दो हंस अपने पंजों में एक लकड़ी लिए उड़ रहे हैं और उस लकड़ी के बीचों बीच एक कछुआ लटका हुआ है, जिसने मुँह से उस लकड़ी को पकड़ रखा है।
सफ़ा नंबर चौरासी।
उस वक्त बेवकूफ़ कछुए से चुप ना रहा गया। शोर मचाने वालों को जवाब देने का इरादा किया। बात का शुरू करना था कि लकड़ी उसके मुँह से छूट गई और वो धम से नीचे गिर गया। हंसों ने उस नासमझ दोस्त की हालत पर बहुत अफसोस किया और यूँ कहते हुए उड़े चले गए।
जो दोस्तों की नसीहत पर अमल नहीं करता, उसकी ऐसी ही गत बनती है।
इस सफ़े पर दो तस्वीरें दी गई हैं। पहली तस्वीर में कछुए को आसमान से गिरते हुए दिखाया गया है और दूसरी तस्वीर में दो हंस तालाब के किनारे बैठे कछुए को देख रहे हैं।
सफ़ा नंबर पिचासी। मश्क। पढ़िए और समझिए।
अफसोस,
दुख।
अजीज,
प्यारा।
रुखसत होना,
जुदा होना।
जुदाई,
दूरी।
इत्तेफाक,
अचानक।
अनोखा,
अजीब।
नसीहत,
नेक। नेक मशवरा, अच्छी बात।
अमल करना,
मानना।
गत।
हालत।
इस सफ़े पर एक चील की तस्वीर दी गई है।
असातिज़ा के लिए हिदायत। उस्ताद कहानी को तस्वीरों की मदद से अंदाज़ा लगाकर सुनाने का मौका दें। ये कहानी हितोपदेश की लोक कहानी है, इसको भी बताया जाए। घर वालों से लोक कहानी सुनकर क्लास में सुनवाई जाए।
सफ़ा नंबर छियासी। सोचिए और बताइए। एक, हंसों और कछुए में कैसा ताल्लुक था?
दो, हंसों ने वहाँ से जाने का इरादा क्यों किया?
तीन, हंसों ने कछुए से ये क्यों कहा, हमारा तुम्हारा साथ हो तो कैसे हो?
चार, हंसों ने कछुए को अपने साथ ले जाने के लिए कौन सी तरकीब निकाली?
पाँच, कछुआ धम से नीचे क्यों गिरा? खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज लिखिए। बारिश, कछुए, दोस्ती, शोर, लटक।
एक, साथ में रहने की वजह से आपस में खाली जगह हो गई।
दो, एक बार खाली जगह बिल्कुल नहीं हुई।
तीन, वो बहुत अफसोस के साथ अपने अजीज दोस्त खाली जगह से रुखसत होने लगे।
चार, उसको मुँह में पकड़कर खाली जगह जाओ।
पाँच, लोगों ने ये अनोखा तमाशा देखकर खाली जगह मचाया।
सफ़ा नंबर सतासी। हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे को मिलाकर जुमले मुकम्मल कीजिए और लिखिए। हिस्सा अल्फ।
साथ रहने की वजह से आखिरकार दोस्त की खातिर हंसों ने रास्ते में मुँह खोला। लोगों ने ये अनोखा, हम ज़मीन पर चल नहीं सकते।
हिस्सा बे। तमाशा देखकर शोर मचाया, तुम हवा में उड़ नहीं सकते। आपस में दोस्ती हो गई। एक लकड़ी अपने पंजों में ली तो गिर जाओगे। यहाँ नीचे खाली जगह दी गई है, जिनमें आपको हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे से मिलाकर जुमले लिखने हैं। जिस तरह लफ्ज दोस्त से दोस्तों बना है, उसी तरह नीचे दिए हुए लफ्जों को बदल कर लिखिए।
दोस्त, दोस्तों, मुद्दत खाली जगह, झील खाली जगह, हंस खाली जगह, नसीहत खाली जगह, बारिश खाली जगह।
सफ़ा नंबर अट्ठासी। नीचे दी हुई तस्वीरों को उनके नामों से मिलाइए।
यहाँ एक तरफ़ कुछ नाम लिखे हुए हैं और दूसरी तरफ़ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। नाम हैं हंस, मछली, बगला, मोर और कछुआ। तस्वीरें हैं मछली, मोर, बगला, कछुआ, हंस। आपको तस्वीर के सामने उसका सही नाम लिखना है।
सफ़ा नंबर नवासी। कछुए और खरगोश की तस्वीरें बनाकर रंग भरिए।
यहाँ सफ़े पर तस्वीरें बनाने के लिए खाली जगह दी गई है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.